हम Alpine Ecosystem को डिस्कस करें हैं और जो Alpine Ecosystem है उसमें हमने फूड चेन जो है वो डिस्कस करी की है। ये फूड चेन आपको नज़र भी आ रही है यहाँ पर। ये जो है वो succulent plant species, perennial plant species, जिसमें बहुत सारे प्लांट्स जो थे वो दिखाए थे, उनकी बहुत सारी वैरायटीज़ हैं, बहुत खूबसूरत, बहुत शोई किस्म के जो है वो प्लांट्स हैं। इनको जो है वो ये मैमल जो है वो खा रहा है, ये नट्स भी लेता है और जो है ये प्राइमरी कंज्यूमर है। अब इसको जो है ये फॉक्स ने पकड़ लिया है, ये स्नो फॉक्स है और ये फॉक्स की जो पॉपुलेशन है उसको डिजीज़ेज़ और डिफरेंट एजेंट्स जो है वो रेगुलेट करते हैं। अब इस फॉक्स का जो है वो एक और प्रीडेटर भी है जो कि स्नो लेपर्ड है, और स्नो लेपर्ड जो है वो सिर्फ चूँकि कार्निवोर इन नेचर है तो वो सिर्फ इसी के ऊपर गुजारा नहीं करेगा। वहाँ पर जो है वो ब्लू शीप भी है, हिमालयन आइबेक्स भी है, पिकास भी हैं, हेयर्स और दूसरे बर्ड्स भी हैं, तो उसका शिकार जहाँ पर उसको मिलेगा वो उसने खाना है, क्योंकि जो कार्निवोर जो लार्जर एनिमल है उसकी पर डे फूड कंजप्शन जो है वो बढ़ती जाएगी। अगर इसकी वन के जी पर रोडेंट्स पर डे है तो इस जो है वो कार्निवोर की इससे ज़्यादा है, क्योंकि उसने भी ज़िंदा रहना है। और डेफिनेटली अगर जो है वो कोई मदर है और जो है वो उसका साथ में कब्स भी हैं, तो वो जो कब्स हैं उसको भी उसने फीड करना है, उनकी भी जो डेली रिक्वायरमेंट है एक मिनिमम लेवल की ज़रूर होगी, तो उसको जो है वो हर दस दिन के बाद शिकार करना है। तो उसको जो है वो अपना जो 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 प्रे है उसको एक वाइड रेंज ऑफ प्रे के ऊपर जो है डिपेंड करना है, वो जो भी उसको मिलेगा उसको उसने शिकार करना है ताकि वो खा सके। इसके अलावा Alpine Ecosystem के अंदर हमारे पास जो है वो बड़े खूबसूरत एक चीज़ है, ब्राउन बियर, इसे हम हिमालयन ब्राउन बियर भी कहते हैं। अब हिमालयन ब्राउन बियर जो है वो उसकी फूड चेन जो है वो अल्पाइन जोन में कैसे है, पहली तो कुछ चीज़ें हम एक समझ लें। ये यूरेशियन जो अल्पा ब्राउन बियर है जिसे और ये जो हमारे पास अल्पानिया जो हिमालयन ब्राउन बियर है, ये थोड़े सारे जो है वो with the passage of time, with the last ice age जो है ये एक दूसरे से अलहदा हो गए हैं। ये जो हिमालयन ब्राउन बियर है जो कि पाकिस्तान में देवसाई नेशनल पार्क में सिर्फ पाए जाते हैं, ये छोटे छोटे स्मॉल पॉकेट्स के अंदर रह गए हैं और टोटल इस वक्त इसका नंबर जो एस्टिमेटेड है वो फोर्टी जो है वो रह गया है। लेकिन यूरेशियन और जो ब्राउन बियर है और इस जो ये वाला ब्राउन बियर, इसकी आदतों में बहुत फ़र्क है। जो यूरेशियन ब्राउन बियर है वो फिश और कार्निवोर इन नेचर है, लेकिन इस ब्राउन बियर को चूँकि ये जो है वो लास्ट आइस एज में जो है उनसे अलहदा हो गया, तो अब ज़िंदा रहने के लिए ज़रूरी है कि ये अपने एनवायरनमेंट के अंदर अडॉप्ट कर जाए। अब एनवायरनमेंट के अंदर अगर इसके पास लिमिटेड जो है वो सोर्सेज ऑफ फूड होंगे तो इसको उसी के ऊपर डिपेंड करना पड़ेगा। इसका मतलब है कि एनवायरनमेंट ने जो है वो इसके ऊपर इम्पैक्ट जो है वो डाला है। और ये जो इसका मत दूसरा इसका मतलब ये होगा, ये ब्राउन बियर्स जो है ये इसका मतलब हुआ कि इसका एक जो इको जोन है, जिसका हैबिटेट है वो लिमिटेड है। अब जो हैबिटेट है उसकी एक कैरिंग कैपेसिटी है। कैरिंग कैपेसिटी मीन्स कि वो आ, कितने फूड जो है सोर्सेज उसके अंदर प्रेजेंट है और कितने नंबर ऑफ जो इंडिविजुअल बियर्स हैं उसको वो आ, दे सकता है। अब उसमें से कुछ जो बियर्स हैं उसके अंदर अगर डिस्पर्स होने की जो है वो एबिलिटी है तो वो नए रिसोर्सेज, फूड रिसोर्सेज को ढूंढने के लिए थोड़ा आगे पीछे जाएंगे, वो वहाँ पे जो सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट का जो असूल है वो कारबंद हो जाएगा। लेकिन बहुत सारे जो बियर्स हैं वो नहीं भी जो है वो जाएंगे, वो उसी छोटे से जोन के अंदर जो है वो रहेंगे। अब ये ये जो हमारे पास ब्राउन बियर्स हैं, अब ये बहुत सारी जो है वो प्लांट्स और इस किस्म की चीज़ें उसको जो है वो फीड करते हैं। वहाँ फ़िश इनके इकोसिस्टम में या उस जगह पे प्रेजेंट है, ये उसको फीड करना इतना ज़्यादा जो है वो पसंद नहीं करते हैं। इसलिए इसका मतलब है कि इनके जो जीन्स हैं उसके ऊपर जो है वो एनवायरनमेंट का इम्पैक्ट एक आया है और जो जीन्स हैं उन्होंने उसके अंदर एक थोड़ी सारी शिफ्ट पैदा हुई है, एक जीनोटाइप्स के अंदर जो है वो वेरिएशन पैदा हुई है, एलीलिक जो एलील्स हैं उसके अंदर वेरिएशन पैदा होगी, इसको हम कहते हैं जेनेटिक ड्रिफ्ट। और दर हकीकत ये जो जेनेटिक ड्रिफ्ट है ये एक इस वजह से पैदा होती है कि उस इकोसिस्टम में परमानेंटली सर्वाइव करने के लिए उस जो है वो एनिमल के अंदर ये शिफ्ट जो है जेनेटिक ड्रिफ्ट होगी तो वो वहाँ पे सर्वाइव कर सकेगा। और ये एक एवोल्यूशनरी प्रोसेस है, ये ओवर द पीरियड जो है ये उसके अंदर जो है वो ड्रिफ्ट आती है। और जो है इस जेनेटिक ड्रिफ्ट की वजह से वो जो उस छोटे सारी पॉकेट है, उस छोटे सारे इकोसिस्टम के अंदर वो जो स्पीशी है वो एग्जिस्ट कर सकती है, लेकिन उसकी पॉपुलेशन जो है वो अपने हैबिटेट की कैरिंग कैपेसिटी के ऊपर डिपेंड करेगी और उसका जो पॉपुलेशन साइज़ है वो एक ख़ास हद से जो है वो नहीं बढ़ेगा। जैसे ब्राउन बियर जो हैं वो बहुत खूबसूरत और लेकिन जो देवसाई या हिमालयन ब्राउन बियर्स हैं जो देवसाई प्लेन्स जो हैं वहाँ पे पाए जाते हैं, तो उनका जो जेनेटिक ड्रिफ्ट है उसको नेचर ने कहाँ कंपनसेट किया है, उसने जो है वो या तो उनकी मोर्टेलिटी जो है उसको हाई कर दिया, यानी कि उनकी जो मरना है कि, किसी भी जो है वजह से, हंगर की वजह से, किसी डिजीज़ की वजह से, किसी और चीज़ से, तो या जो है उसको जो बहुत सारे शिकारी हैं पकड़ के ले आते हैं और जो है वो अपना जो है वो काम करते हैं, शहरों के अंदर तमाशा वगैरह दिखाते हैं। तो कहीं ये वजह हैं, या जो है वो उसका जो बर्थ रेट है वो स्लो कर दिया, यानी उसका लिटर साइज़ जो है वो वो हो गया। अगर लिटर साइज़ उसमें दो या तीन कप्स हैं तो उसमें से दो सर्वाइव कर सकते हैं, एक सर्वाइव कर सकते हैं। इस तरह जो नेचर है उसने उसकी पॉपुलेशन को, उसकी जो इकोसिस्टम, उसका जो एक नैरो लिमिटेड जो हैबिटेट है उसके अंदर उसको समो दिया है और उसने जो है वो द पैसेज ऑफ टाइम जो है अपने आप को वहाँ पे अडॉप्ट कर लिया है। ब्राउन बियर जो पाकिस्तान में पाया जाता है, हिमालयन ब्राउन बियर, वो यूरेशियन ब्राउन बियर का जो है आ, बिल्कुल उसी तरह की स्पीशी है, लेकिन उसका जो फूड प्रेफरेंसेस हैं वो चेंज हो गई हैं, वो उसने अपने उस एनवायरनमेंट के हिसाब से अपने आप को अडॉप्ट कर लिया है। लिहाजा वो फ़िश खाते हैं, इसको कोई फ़िश से थोड़ी दिलचस्पी नहीं है। ये और बहुत सी वैरायटी ऑफ फूड जिसमें इवन जो है वो प्लांट्स भी शामिल हैं, ये उसको खा लेता है। तो हम जो है वो इस चीज़ को बता सकते हैं कि ये जो हमारे इकोसिस्टम है ये आहिस्ता आहिस्ता जो है वो जो है वो एक एवोल्यूशनरी प्रोसेस का जो है वो हिस्सा भी होते हैं और एनिमल्स के अंदर जो है जो कि जो एवोल्यूशन है जिसे बहुत करोड़ों साल लगते हैं वो इनके अंदर हमें नज़र आती है, जिस वक्त हमें कम इंडिविजुअल्स किसी ख़ास जगह पर किसी ख़ास इकोसिस्टम के अंदर नज़र आएँ।